लिखें। महात्मा गांधी कहते थे, भारत का हृदय गाँवों में बसता है। गाँवों की उन्नति से ही भारत की उन्नति संभव है। गाँवों में ही सेवा और परिश्रम के अवतार कृषक रहते हैं और वास्तविकता भी यही है कि कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की धुरी है। देश की कुल श्रम शक्ति का लगभग इक्यावन प्रतिशत भाग कृषि एवं इससे संबंधित उद्योग धंधों से अपनी आजीविका चलाता है। ब्रिटिश काल में भारतीय कृषक अंग्रेज़ों एवं जमींदारों के जुल्म से परेशान एवं बेहाल थे। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद उनकी स्थिति में काफ़ी सुधार हुआ, किंतु जिस तरह कृषकों के शहरों की ओर पलायन एवं उनकी आत्महत्या की खबरें सुनने को मिलती हैं, उससे यह स्पष्ट होता है कि उनकी स्थिति में आज भी अपेक्षित सुधार नहीं हो सका है। स्थिति इतनी विकट हो चुकी है कि कृषक अपने बच्चों को आज कृषक नहीं बनाना चाहते। विश्व के महान विचारक सिसरो ने भी कहा है, किसान मेहनत करके पेड़ लगाते हैं, पर स्वयं उन्हें ही उनके फल नसीब नहीं हो पाते। निस्संदेह खून पसीना एक कर दिन रात खेतों में मेहनत करने वाले कृषकों का जीवन अत्यंत कठोर व संघर्षपूर्ण है। अधिकतर भारतीय कृषक निरंतर घटते भू क्षेत्र के कारण गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे हैं। दिन रात खेतों में परिश्रम करने के बाद भी उन्हें तन ढकने के लिए समुचित कपड़ा नसीब नहीं होता। जाड़ा हो या गर्मी, धूप हो या बरसात, उन्हें दिन रात बस खेतों में ही परिश्रम करना पड़ता है। इसके बावजूद उन्हें फ़सलों से उचित आय नहीं प्राप्त हो पाती। बड़े बड़े व्यापारी कृषकों से सस्ते मूल्य पर खरीदे गए खाद्यान्न, सब्ज़ी एवं फलों को बाज़ारों में ऊँची दरों पर बेच देते हैं। इस तरह कृषकों का श्रेय लाभ किसी और को मिल जाता है और वे अपनी किस्मत को कोसते हैं। किसानों की ऐसी दयनीय स्थिति का एक कारण यह भी है कि भारतीय कृषि मानसून पर निर्भर है और मानसून की अनिश्चितता के कारण प्रायः कृषकों को कई प्रकार की कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। समय पर सिंचाई नहीं होने के कारण भी उन्हें आशानुरूप फ़सल की प्राप्ति नहीं हो पाती। ऊपर से आवश्यक उपयोगी वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि के कारण कृषकों की स्थिति और भी दयनीय हो गई है तथा उनके सामने दो वक्त की रोटी की समस्या खड़ी हो गई है। कृषि में श्रमिकों की आवश्यकता साल भर नहीं होती, इसलिए साल के लगभग तीन चार महीने कृषकों को खाली बैठना पड़ता है। इस कारण भी कृषकों के स्टॉप।